स्वागत करते हैं आप सभी का इस नए वीडियो में। आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाले हैं ई-श्रम कार्ड के bare me। हम आपको बताने वाले हैं ई-श्रम कार्ड बनाने का सरकार का क्या मकसद है और इस कार्ड को बनाने के क्या-क्या फ़ायदे हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, तभी आपको ई-श्रम कार्ड के bare me अच्छी समझ हो पाएगी। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए। तो चलिए अब आते हैं टॉपिक पर। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि ई-श्रम कार्ड बनवाने का उद्देश्य क्या है सरकार का। तो इसका उद्देश्य यह है कि देश के असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों को सरकार के साथ पंजीकृत करना। असंगठित क्षेत्र का मतलब यह है कि वह सेक्टर जो सरकार के साथ पंजीकृत नहीं है और जिसको रोजगार की कोई भी शर्तें और नियमित रूप से असंगठित क्षेत्र माना जाता है। इस सेक्टर में किसी भी सरकारी नियम कानून का पालन नहीं किया जाता है, जैसे ताड़ी बनाने वाले, सफाई कर्मी, सिर पर भार ढोने वाले, पशु चालित वाहन वाले श्रमिक, घरेलू कामगार, मछुआरे और महिलाएं, नाई, सब्जी और फल विक्रेता, न्यूज़पेपर विक्रेता वगैरह वगैरह असंगठित क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। इन श्रमिकों का सरकार के पास कोई ठोस डेटा नहीं था, इसके वजह से सरकार का कोई लाभ इन असंगठित क्षेत्र तक पहुंचाना मुश्किल होता। इसलिए गवर्नमेंट ने एक सेंट्रल लेवल का डेटा बनाने के लिए ई-श्रम कार्ड योजना शुरुआत किया, जिसमें सभी राज्य के श्रमिक को एक ही जगह पर पंजीकृत किया जाना है और इससे गवर्नमेंट के पास श्रमिकों का एक ठोस उपलब्ध होगा और फिर जब सरकार कोई भी लाभ देना चाहेंगे तो आसानी से और काफ़ी तेज़ी से लाभ पहुंचाए जा सकेंगे। तो अब बात कर लेते हैं कि इस ई-श्रम कार्ड का benefits क्या सब है। लेबर जो भी काम करते हैं उस काम का पता होने का उसके पास कोई प्रूफ नहीं होता था। ई-श्रम कार्ड बनवाने के बाद लेबर लोगों को यह बता पाएंगे कि वो कौन सा काम करते हैं या कौन सी काम करना जानते हैं और उस काम को कितना दिन से करते हैं इत्यादि। इसके वजह से श्रमिकों को काम खोजने में ज़्यादा प्रॉब्लम फेस नहीं, क्योंकि श्रमिक किसी भी संस्था को अपने काम की एक आइडेंटिटी दिखा पाएंगे जो उसे गवर्नमेंट के तरफ से स्पेशली उसी काम के लिए दिया गया है। ई-श्रम कार्ड बनाने का benefits ये भी है, इस कार्ड को बनाने के बाद सरकार के पास एक सेंट्रलाइज्ड डेटा उपलब्ध हो जाएगा, जिससे सरकार को यह पता चलेगा कि देश में किस किस प्रकार के श्रमिक हैं और कितने लेबर किस कैटेगरी में है। सभी मालूमात सरकार के पास होगा और श्रमिकों का जो सेंट्रलाइज्ड डेटा होगा गवर्नमेंट के पास, वो उनके बैंक अकाउंट से लिंक्ड होगा, जिसके वजह से सरकार का लाभ श्रमिकों को ईजिली और डायरेक्टली उनके बैंक अकाउंट में मिल सकेगा। इसका तीसरा benefits ये है कि सरकार के पास श्रमिकों का जो डेटा हो, सरकार उस डेटा को जो भी एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करने वाली कंपनी है या कोई संस्था है उसके साथ शेयर करेंगे, जिससे कंपनियां अपनी ज़रूरत के हिसाब से, यानी संस्था को जिस काम के लिए लेबर चाहिए उस काम के हिसाब से लेबर को ट्रैक कर पाएंगे और श्रमिकों को भी आसानी से काम मिल जाएंगे।
ई-श्रम कार्ड का सबसे महत्वपूर्ण फ़ायदा यह है कि अगर आप इस योजना के अंतर्गत पंजीकृत हैं तो केंद्र सरकार की तरफ से प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना का लाभ भी प्राप्त कर पाएंगे। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के बारे में आपको मालूम ही होगा कि इसके तहत किसी दुर्घटना में अगर किसी का निधन हो जाता है तो सरकार द्वारा उसके परिवार वालों को दो लाख की राशि दी जाती है। अगर दुर्घटना में विकलांग हो जाते हैं तो एक लाख की राशि दी जाती है। इसके लिए लाभुकों को बारह रुपया प्रति सालाना गवर्नमेंट को देना होता है। अब लास्ट में बात कर लेते हैं कि ई-श्रम कार्ड बनवाने में कितने पैसे खर्च होते हैं। तो हम आपको बता दें कि आपको इस कार्ड को बनवाने का कोई भी चार्ज नहीं होता। आपको साल के बारह रुपये देने होंगे पीएम सुरक्षा बीमा योजना के तहत, यानी पीएम सुरक्षा बीमा योजना का लाभ लेने के लिए। इसके अलावा कोई भी राशि नहीं देना होता। तो उम्मीद है आप ई-श्रम कार्ड के बारे में अच्छी समझ ले पाए हो। तो अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए ताकि और भी लोगों को इसके बारे में नॉलेज हो पाए। तो मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया।